दो साल से ज्यादा हो चुका है मुझे MacBook Air M1 को यूज करते हुए, और मैंने इसको एज एन इंजीनियरिंग स्टूडेंट भी यूज करा है और इसको एज अ प्रोफेशनल भी यूज करा है। मतलब हमने इसमें कोडिंग भी करी है और Video Editing भी करी है। और भाई बिग बिलियन डे सेल में ये वर्थ रहेगा लेना या फिर नहीं, क्योंकि ये 2020 में लॉन्च हुआ था और ये 2024 में लेने लायक है या फिर नहीं, या फिर इसको स्किप कर देना चाहिए। भाई डिटेल में बात करने वाले हैं और कोई ये ऐसा हम स्पेसिफिकेशन वगैरह पढ़ने नहीं वाले, ना ही इसको बताने वाले हैं। मैं सीधा आपको एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूं। आपका भाई है और आपके भाई को कैसा लगा है दो साल, क्या चीज करते हुए कैसा फील हुआ, पूरी फीलिंग शेयर करने वाला हूं पूरे दिल के साथ। अब देखो सबसे पहले बात करते हैं परफॉर्मेंस की, क्योंकि यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। देखो इसमें हमें M1 chip मिलती है और एप्पल ने ना पहली बार चिप बनाई और पहली बार चिप बनाई M1 और इसमें दे दी, और इतनी बढ़िया चिप बनी है कि भाई बहुत खतरनाक परफॉर्मेंस होगी पहले वाले मैकबुक के कंपैरिजन में। इसके बाद M2 भी आया, M3 भी आया, लेकिन उसमें थोड़े से चेंजेस के साथ ही वो आए थे, मतलब 15-20% की ही आपको बेटर स्पीड मिलती थी। लेकिन भाई इसमें खतरनाक स्पीड मिलती थी पुराने जनरेशन के कंपैरिजन में। तो ये चिप काफी ज्यादा कमाल की है, आप कैसा भी काम हो इसमें कर सकते हो, चाहे मूवीज देख रहे हो, प्रोफेशनली कुछ काम करो, एज अ स्टूडेंट यूज करो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप पर्टिकुलर चीज के बारे में ना थोड़ा डिटेल में बात करेंगे, वो सुनते रहना। अब देखो ये जो बेस वेरिएंट है ना, इसमें आपको आठ जीबी रैम मिलेगी। मतलब फिलहाल जो स्टॉक है फ्लिपकार्ट, अमेजॉन वगैरह पर, और ये जो ऑफर्स, डील्स वगैरह, सेल वगैरह में आने वाला, वो आठ जीबी रैम के साथ ही आएगा। और मेरे पास जो है ना सोलह जीबी वाला वेरिएंट है, तो सोलह जीबी रैम वाला वेरिएंट भी मैंने यूज करा, आठ वाला भी कर रखा है। तो आठ जीबी रैम होते हुए भी आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो जो दिक्कत आएगी उसके बारे में बताता हूं। सबसे पहले बात करते हैं Video Editing की। देखो मैं इसमें फाइनल कट प्रो यूज करता हूं और सोलह जीबी रैम है मेरी, ध्यान से सुनना। देखो सोलह जीबी रैम होते हुए भी ना मुझे फोर के Video Editing में दिक्कत आती है। अब आप आठ जीबी वेरिएंट लेंगे उसमें तो भाई डेफिनेटली दिक्कत आएगी ही, क्योंकि सोलह जीबी वेरिएंट में अगर मैं फोर के वीडियो सिंगल लेयर में एडिट करता हूँ कोई दिक्कत नहीं आएगी, स्मूथ परफॉर्मेंस मिलेगी। लेकिन अगर मैं दो तीन लेयर फोर के की यूज़ कर लूँ तो उसमें दिक्कत आती है। अब ये नहीं है कि वीडियो एडिट नहीं होती या फिर बहुत ज़्यादा हैंग हो जाता है, मैं यूज़ ही नहीं कर पाता हूँ, बस परफॉर्मेंस जो है ना वो स्लो हो जाती है, मतलब लैगी लैगी सा एक्सपीरियंस मिलता है। प्रीव्यू जो है वो भी काफ़ी लैगी लैगी मिलता है, काफ़ी बार मेरा फाइनल कट प्रो क्रैश भी हो जाता है। अगर मैं फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्डिंग करता हूँ और फुल एचडी में ही इसको एडिट करता हूँ, मतलब टेन एटी पी में, तो मक्खन परफॉर्मेंस मिलेगी। मल्टीपल लेयर्स पर काम कर सकते हो, दो तीन, मतलब एक के ऊपर एक कितनी लेयर रख लो, एकदम मक्खन परफॉर्मेंस मिलेगी। लेकिन अगर आप फोर के फुटेज का यूज़ करो, फोर के में ही रेंडर कर रहे हो, तो उस टाइम एडिटिंग में दिक्कत आ जाती है, मतलब स्मूथ परफॉर्मेंस नहीं मिलती। और फैक्ट की बात बताऊँ, लास्ट दो साल से मैं फोर के में ही वीडियो डाल रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, तो ऐसा नहीं है कि फोर के में Video Editing होगी ही नहीं, आप कर ही नहीं पाओगे। भाई हमने दो साल से कर ली है, आगे भी मैं इससे करने वाला हूँ, तो काम चल जाएगा, लेकिन स्मूथ परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी एफसीपी में 4K एडिटिंग में। अब देखो अगर आप इसको एज ए स्टूडेंट लेने वाले हो तो भाई हम भी कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग स्टूडेंट रह चुके हैं और हमने अपना जीवन भी इसी से इंजीनियरिंग करके निकाला है। तो हमने इसमें कोडिंग वगैरह सब तरह की करके देखी है। मतलब बेसिक अगर आप डीएसए वगैरह कर रहे हो, ये तो भाई किसी भी लैपटॉप में कर सकते हो, इसमें भी हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आप डेवलपमेंट में कुछ वेब डेवलपमेंट वगैरह कर रहे हो वो भी आराम से हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आप एंड्रॉइड डेवलपमेंट वगैरह कर रहे हो तो एंड्रॉइड स्टूडियो कभी कभी दिक्कत कर जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि इसमें आपकी होगा ही नहीं, मतलब का, काम ही नहीं हो पाएगा, वो भी आप कर पाओगे, उसमें भी कोई इशू की बात नहीं है। बाकी यार अगर आप वर्ड प्रोसेसिंग मतलब एम एस ऑफिस वगैरह यूज़ करते हो तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी इनका इनबिल्ड फ्री ये आपके वर्ड प्रोसेसर और एक्सेल वगैरह मिल जाता है, स्प्रेडशीट वगैरह। तो इस हिसाब से देखा जाए as a student, as a engineering student आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी आप कोई स्कूल वगैरह के हिसाब से ले रहे हो या फिर मेडिकल स्टूडेंट वगैरह हो तो, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मतलब एज अ स्टूडेंट हो तो कुछ सोचने की जरूरत है नहीं। अब बात करूं गेमर्स की, भाई इतनी खतरनाक इसमें हार्डवेयर यूज करा गया है, लेकिन उसको सही से यूटिलाइज करने के लिए गेम्स ही अवेलेबल नहीं है। आपने सुना भी होगा मैकबुक या फिर जो जितने भी मैक ओएस वाले जितने भी डिवाइसेस आते हैं उसमें गेमिंग नहीं करी जाती है, क्योंकि उसके लिए गेम्स ही अवेलेबल नहीं है। इतना तगड़ा आपने सिस्टम ले रखा है, लेकिन इसके लिए भाई गेम्स आते ही नहीं है, तो आप कहाँ से गेम खेल पाओगे। तो प्रोफेशनल गेमर हो तो भाई आपके लिए विंडोज़ है, भाई हर कोई विंडोज़ ही यूज़ करता है, उसमें बढ़िया अपने स्पेसिफिकेशंस के साथ बिल्ड करवाओ पीसी, उसमें गेमिंग करो, क्योंकि इसमें आपको गेमिंग की अवेलेबिलिटी वगैरह इतनी नहीं मिलती है। अब देखो उसके बाद जो दिक्कत है ना वो है इसका हीट मैनेजमेंट सिस्टम। देखो इसमें कोई भी फैन नहीं मिलता, फैन के लिए कोई वेंटिलेशन वाला सिस्टम नहीं है, इस वजह फ़ायदा भी काफ़ी है। फैन के वेंटिलेशन नहीं है तो भाई इस मैकबुक के अंदर कहीं धूल वगैरह नहीं जाती, अंदर सिस्टम वगैरह बिल्कुल साफ सुथरा आपको मिलेगा जब आप इसको ओपन करेंगे तो। इसके अलावा यहाँ पर आप बिस्तर वगैरह पर कहीं भी कंबल के ऊपर रख के यूज़ करो, बेड के ऊपर यूज़ करके रखो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि जो फैन वाले लैपटॉप होते हैं उनको वेंटिलेशन के लिए जगह चाहिए होती है, इसलिए हम उसको बेड वगैरह पर यूज़ नहीं कर पाते हैं। लेकिन इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन भाई ये इसकी काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम भी बन जाती है एज अ इंडियन कंज्यूमर, क्योंकि इंडिया जो है वो काफ़ी ज़्यादा गर्मी वाला देश है। हालांकि काफ़ी स्टेट में ठंड भी रहती है, लेकिन भाई जैसे नॉर्थ इंडिया है, दिल्ली वगैरह हो गया भाई, यूपी वगैरह हो गया, यहाँ पर गर्मियों में भयंकर गर्मी होती है, सर्दियों में भयंकर सर्दी होती है। तो ये इंडिया की ये जो गर्मी है ना जून जुलाई वाली, और खासकर नॉर्थ इंडिया में, वो झेल नहीं पाता है। झेल नहीं पाता है कहने का मतलब है कि ये फुल्ली मेटल बॉडी का है, तो सब जगह आपको मेटल मिलता है और metal is a good conductor of heat, जिस वजह से भाई अंदर की हीट तो पास हो जाती है, लेकिन भाई पूरा गर्म हो जाता है। मतलब यहाँ पर इसके जो हिंज के पास जगह है ना, अगर मैं उस पर फिंगर रखूँ ना मैं 10 सेकंड से ज़्यादा फिंगर नहीं रख पाऊंगा अगर मैं उस टाइम Video Editing कर रहा हूँ या कोई हैवी टास्क चल रहा है ना जिसमें पूरा हमारा सीपीयू जीपीयू यूटिलाइज हो रहा है। इतना ज़्यादा हीट होता है कि मैं 10 सेकंड तक उंगली नहीं रख सकता हूँ, मेरा हाथ जल जाता है। तो भाई घबराने की बात नहीं है, फटे फटेगा नहीं, लेकिन भाई परफॉर्मेंस में आपको डिफरेंस दिखेगा, थोड़ा स्लो स्लो फील होगा। स्लो कहने का मतलब वही है हैवी इंटेंसिव टास्क में। जैसे कि मैं Video Editing की बात कर रहा था तो Video Editing में आपको थोड़ा लैग वगैरह देखने को मिलेगा। जैसे कि मैं इस पर ओबीएस के थ्रू लाइव जाता हूं तो उस टाइम पर मेरा लाइव का जो प्रीव्यू दिखता है मेरे मैकबुक में वो काफ़ी ज़्यादा लैगी दिखता है, मतलब पूरा ओबीएस जो है ना हैंग सा हो जाता है जब वो हीट होता है। अगर मैं इसको एसी में रख दूं ना सेम कंडीशन में एकदम हैंग हो रहा है ना, 10 मिनट बाद एकदम मक्खन एकदम स्मूथ बटरी। भाई अगर आप अमीर हो ना, सच के अमीर हो, तो इसके लिए आपको घर में एसी लगानी पड़ेगी, ठीक है, एसी के सामने बैठ के यूज करना पड़ेगा। और भाई सॉफ्टवेयर वगैरह तो कुछ पेड वगैरह मिलती है, उसके लिए अलग से खर्च करना पड़ेगा। मतलब इस मैकबुक के लिए आपको अलग से व्यवस्था करनी पड़ेगी। आप भले से एसी में रहो ना रहो, इसको जरूर से एसी में यूज करना गर्मियों में। बाकी इसका डिजाइन आपको एकदम बढ़िया मिलता ही है और पूरा मेटल बॉडी के साथ आता है। और यहाँ पर इसकी हिंज वगैरह काफी बढ़िया है, एक हाथ से लिड ओपन भी हो जाती है। ट्रैक पैड भी आपको काफी बड़ा मिल जाता है, कुछ भी आप जेस्चर्स वगैरह आराम से यूज कर सकते हो। फिंगर इधर से उधर ले जाओगे आपकी उंगली खत्म हो जाएगी, लेकिन इसका ट्रैक पैड खत्म नहीं होगा। कीबोर्ड पर भी काफी बढ़िया एक्सपीरियंस मिलता है, बैकलाइट लाइट मिल जाती है। दिक्कत जो आपको मिल सकती है वो है पोर्ट्स में, इसमें सिर्फ 3 पोर्ट्स मिलते हैं। दो आपको यूएसबी टाइप सी के थंडरबोल्ट वाले पोर्ट मिलता है और एक आपको हेडफोन जैक मिलता है, कॉम्बो हेडफोन जैक। और ये जो दो टाइप सी वाले पोर्ट है इससे आप चार्जिंग भी कर सकते हो और बाकी यूएसबी एक्सेसरीज वगैरह यूज कर सकते हो। अब टाइप ए वाली पेन ड्राइव लगानी है तो अलग से डोंगल यूज करो। अगर आपको इसकी स्क्रीन जो है मिरर करनी है एचडीएमआई के थ्रू तो डोंगल यूज करो। अगर आपको इसमें इथरनेट यूज करना है तो डोंगल यूज करो। मतलब भाई आपको सिर्फ टाइप सी के दो ही पोर्ट मिलते हैं। अगर कुछ सामान लगाना है ना तो भाई अलग से हब खरीदना पड़ेगा। हमने उसकी वीडियो बना रखी है इसकी एक्सेसरीज की, उसमें काफी सारी एक्सेसरीज दिखाई है जिनकी भाई आपको जरूरत पड़ती ही है, तो वो वीडियो जाकर देख लेना। अब भाई चार्जिंग की बात चली रही थी तो बता दूं टाइप सी से चार्ज होता है। इसके साथ आपको 30 वॉट का चार्जर मिलता है और 30 वॉट का चार्जर जो है दो ढाई घंटे में चार्ज कर देता है। मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत टाइम लगता है, ज़्यादा स्लो भी नहीं है, ज़्यादा फास्ट चार्जिंग भी नहीं है, अच्छी मिलती है, आपकी बैटरी हेल्थ भी अच्छे से मेंटेन रहती है। अब यहाँ पर आपको चार्जिंग की एक मज़े की बात बताता हूँ। टाइप सी से ये चार्ज होता है ना, तो आप कोई से भी टाइप सी चार्जर से चार्ज कर सकते हो ईजिली। अगर वो पीडी सपोर्ट करता है तो भाई काफ़ी अच्छी बात है। जैसे कि मेरा जो आईफोन का चार्जर है ना, 20 वॉट वाला ऑफिशियल चार्जर, मैं उससे भी अपने मैकबुक को काफ़ी बार यूज़ करता हूँ। अगर मेरे पास आईफोन का चार्जर पास में रखा है तो मैं आईफोन के चार्जर से चार्ज कर लेता हूँ। हालांकि स्लो चार्ज होगा क्योंकि 20 वॉट की चार्जिंग मिलती है। और इसके अलावा ये पावर बैंक से भी चार्ज हो जाता है, तो अगर आपका पावर बैंक 20 या फिर 22.5 वॉट उससे ऊपर का सपोर्ट करता है, मतलब 18 वॉट का भी अगर आप पावर बैंक यूज़ करेंगे तो भी पीडी मतलब पावर डिलीवरी के आउटपुट से आराम से चार्ज हो जाता है। शाओमी वगैरह के पावर बैंक से मैंने सब कुछ टेस्ट करके देख रखा है, अर्बन पावर बैंक से भी चेक करके देखा है, तो आपको बैटरी में कोई दिक्कत नहीं आएगी भाई। चार्जर से चार्ज करो, किसी भी चार्जर से, टाइप सी से चार्ज कर लो या फिर पावर बैंक से चार्ज कर लो। तो चार्जिंग का सिस्टम तो मैंने बता दिया। अब मैं इसका बैटरी बैकअप के बारे में बात करूं, देखो अगर आप नया मैकबुक लेते हो ना, आराम से 15 घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा। अगर आपका नॉर्मल यूज़ है, नॉर्मल सर्फिंग वगैरह, मतलब मिनिमल सा यूज़ है ना, 15 घंटे लगातार की बात कर रहा हूँ मैं। आपका विंडोज़ लैपटॉप ना 2-3 घंटे भी नहीं टिक पाता है, ये भाई 15 घंटे तक आराम से टिक जाता है। हालांकि एप्पल ज़्यादा प्रॉमिस करता है, लेकिन अगर आप इसका और ज़्यादा बैटरी बैकअप चाहते हो ना, इसका एक पावर सेविंग मोड है। अगर मैं इसको ऑन कर देता हूँ ना तो भाई ये मुझे खतरनाक बैटरी बैकअप देता है। मैं इसका लो पावर मोड ऑन करके रखता हूँ नॉर्मली केसेस में। अगर मुझे हैवी इंटेंसिव टास्क करना होता है उसको ऑफ कर देता हूँ Video Editing के टाइम पर, लेकिन अगर मैं नॉर्मली ब्राउजिंग वगैरह कर रहा हूँ तो मैं उसको ऑन रखता हूँ। मेरे भाई बहुत ज़्यादा बैटरी बैकअप मिलता है, बहुत ही ज़्यादा, अगर आपने लो पावर मोड ऑन कर रखा है तो। तो मान के चल सकते हो नॉर्मल यूज़ में आपको नए मैकबुक में 15 घंटे मिल जाएंगे, और अगर आप हैवी इंटेंसिव टास्क करो ना तो आराम से 10 घंटे बैटरी बैकअप मिल सकता है। हालांकि मेरा 2 साल पुराना है, बैटरी हेल्थ 87 हो चुके हैं 2 साल में, तो 87 बैटरी हेल्थ की वजह थोड़ा सा 1-2 घंटा मुझे कम बैटरी बैकअप मिलता है as compare to new MacBook Air M1। बाकी डिस्प्ले के बारे में बात करूँ, 13.3 इंचेस की डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले थोड़ी छोटी है, कॉम्पैक्ट है, तो इस वजह पोर्टेबिलिटी काफ़ी बढ़िया हो जाती है, आप एक हाथ से कहीं भी ले जा सकते हो। वेट भी इसका भाई 1.29, अ, केजी का है, तो लाइट वेट भी हो जाता है, और डिस्प्ले छोटी है तो आराम से छोटी डिस्प्ले की वजह कोई दिक्कत नहीं आएगी, सब चीज़ अच्छे से काम करती है। ऐसा नहीं है कि आपको, अ, मोबाइल वाला प्रीव्यू दिख जाए किसी वेबसाइट का। 13.3 इंचेस ठीक है, अगर आपको बड़ी स्क्रीन चाहिए तो आप इसको अपने मॉनिटर वगैरह से कनेक्ट कर सकते हो एक्सटर्नल। मैं Video Editing वगैरह सारे काम 13.3 इंचेस से ही करता हूँ, मुझे कोई इशू नहीं लगा है। बाकी एलसीडी डिस्प्ले है और एप्पल ने इसको फैंसी नेम दे रखा है, प्रो एक्सडीआर, लिक्विड विक्विड, पता नहीं क्या क्या। नॉर्मली एलसीडी डिस्प्ले है, लेकिन ये एचडीआर वाली डिस्प्ले, एचडीआर कंटेंट वगैरह आप देख सकते हो। व्यूइंग एंगल वगैरह काफ़ी खतरनाक मिलता है, मतलब डिस्प्ले के मामले में कोई दिक्कत नहीं आएगी, एकदम मस्त आपको डिस्प्ले मिलती है। जैसे एक स्मार्टफोन की, बढ़िया स्मार्टफोन की डिस्प्ले होती है ना, वैसी डिस्प्ले मिल जाती है। रिजोल्यूशन भी लगभग 1.5K का मिलता है और ब्राइटनेस भी अच्छी मिल जाती है 400 निट्स के समथिंग। और आउटडोर में आपको थोड़ी सी डायरेक्ट सनलाइट में डिम लग सकते हैं, लेकिन भाई विंडोज़ लैपटॉप के कंपैरिजन में तो काफ़ी बेटर डिस्प्ले मिलती है इसकी। चाहे आप सनलाइट में यूज़ करो, इंडोर में तो आप फुल ब्राइटनेस में यूज़ कर ही नहीं पाओगे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ब्राइट डिस्प्ले मिलती है। इसके अलावा इसमें 720p का वेबकैम मिल जाता है और ये जो वेबकैम है आपको ठीक क्वालिटी दे देता है। जैसे आईफोन की प्रोसेसिंग होती है ना वीडियोस फोटोज़ की, वैसी सी प्रोसेसिंग के साथ आपको वैसी ही क्वालिटी मिलती है, लेकिन 720p की वजह से रिजोल्यूशन कम मिलता है, इसलिए थोड़ी सी आपको आ, बोलना चाहिए लो लाइट में पिक्सलेटेड इसका आउटपुट मिलता है कैमरे का। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप अपने आईफोन को एक्सटर्नल वेबकैम की तरह यूज़ कर सकते हो एक क्लिक में, कोई ज़्यादा लंबा चक्कर नहीं पड़ता है। तो हमेशा अपने आईफोन को ही as a webcam use कर लेना अगर आपके पास आईफोन है तो आपको बढ़िया रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बाकी 720p का वेबकैम जो है अच्छी लाइट में अच्छी आपको कॉलिंग वगैरह एक्सपीरियंस दे देगा। लो लाइट में भी आपको अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी, लेकिन हाँ इतनी बढ़िया नहीं मिलती है, एवरेज क्वालिटी ही बोलूँगा। अब देखो दिमाग में आ रहा होगा कि चार साल पहले ये लॉन्च हुआ था 2020 में और चार साल के बाद भी इसमें इतने सारे अपडेट्स आ चुके हैं, तो इन फ्यूचर अगर आप अब इसको 2024 में लेंगे तो आगे फ्यूचर में अपडेट्स मिलेंगे भी या नहीं। देखो यार दो तीन साल तक तो आपको आराम से अपडेट्स मिल जाएंगे, मेरी गारंटी है, लेकिन उसके बाद भी आपको मिल सकता है। मतलब अगर आप इसको लेना चाहते हो ना तो तीन चार साल तक आप लेटेस्ट सॉफ्टवेयर पर रन कर रहे होंगे, तो मेरे ख्याल से आपको सॉफ्टवेयर की वजह से कोई दिक्कत नहीं आएगी। दो तीन साल तक तो हंड्रेड परसेंट अपडेट्स मिलेंगे ही, उसके बाद भी शायद आपको मिल जाए, लेकिन इन शॉर्ट बोलूँ सॉफ्टवेयर अपडेट्स में कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि एप्पल बहुत लंबे टाइम तक अपडेट्स देता है अपने सभी डिवाइसेस में। इसके अलावा एक अच्छी बात यह है कि जो लेटेस्ट एआई वाले फीचर है ना, अपने आईफोन 15 सीरीज में भी नहीं दिया एप्पल ने, आईफोन 15 और 15 प्लस में, लेकिन भाई इस 2020 के मैकबुक को दिया है क्योंकि इसमें एम वन चिप मिलती है, तो एआई वाले जितने फीचर्स हैं, मतलब एप्पल इंटेलिजेंस वाले फीचर्स, वो सारे इसमें मिल जाता है। तो ये अच्छी बात है, लेटेस्ट सॉफ्टवेयर के साथ आपको एआई वाले फीचर्स में मिल जाते हैं जो कि बिना इंटरनेट के काम करती है आपके लैपटॉप की प्रोसेसिंग यूज करके। बाकी यार आपके मन में एक सवाल बहुत बार घूमा होगा कि भाई two fifty six G B storage मिलेगी हमें बेस वेरिएंट में, तो दिक्कत होगी क्या? देखो यार अगर आप बहुत सारी मूवीज और वीडियोस फोटोज वगैरह स्टोर करके रखते हो ना तो आपको दिक्कत हो सकती है। और इसके अलावा अगर आप Video Editing के लिए बहुत सारी फुटेज वगैरह इसमें स्टोर करके रखते हो, मतलब शॉर्ट में बोलूँ ना, बहुत सारा डेटा आप कलेक्ट करके रखना चाहते हो तो दिक्कत हो जाएगी, लेकिन उसके लिए सॉल्यूशन है, आप एक्सटर्नल SSD वगैरह ले लेना। देखो अच्छी टिप दूं ना, आप एक्सटर्नल हार्ड डिस्क वगैरह SSD वगैरह जो है ना काफी सस्ते प्राइस पर ले सकते हो। हमारे के के स्टोर पर सेल चल रही है, वहां पर महा LOOT Price पर आपको नए SSDs और हार्ड डिस्क वगैरह मिल रहा है, जाकर चेक कर लो, सस्ते में जुगाड़ हो जाएगा, दो तीन हजार में काम निपटा दूंगा आपका। अब आपको प्राइस बताता हूँ बिग बिलियन डे सेल में कितनी होने वाली है MacBook Air M1 की। तो MacBook Air M1 जो है ना Flipkart big billion day sale पर नहीं, Amazon great Indian festival sale पर आपको डिस्काउंटेड प्राइस पर मिलेगा। Amazon ना इसको हाईलाइट करेगा कि अंडर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज मिलेगा, मतलब forty nine thousand nine hundred ninety nine rupees. लेकिन भाई उसमें काफी सारे एक्सचेंज बोनस पता नहीं क्या क्या इंक्लूड करके बता रहा होगा। एक्चुअल प्राइस जो रहेगी वो fifty nine thousand nine hundred ninety nine rupees, मतलब लगभग साठ हजार प्राइस रहेगी। लेकिन बैंक डिस्काउंट वगैरह के बाद लगभग पचपन हजार में आराम से MacBook Air M1 मिल जाएगा, जो कि एक्सीलेंट डील है भाई। मतलब विंडोज वगैरह को तो छोड़ो भाई, ये सभी को टक्कर देने वाला इस प्राइस में। तो डेफिनेटली आप इसको परचेस कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसकी हमने काफी सारी एक्सेसरीज वगैरह की वीडियोस भी बना रखी है, वो भी आप जाकर देख सकते हो। तो इस मैकबुक की और भी काफी सारी वीडियोस आने वाली है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए
हमारे K K store dot K K world dot in पर अनबॉक्स और न्यू प्रोडक्ट्स काफी क्रेजी LOOT Price पर मिल रहा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
सकते यार।